मौनसूर सत्र के चोथे दिन विदान सभा में आज जनुपूरग बजट पर चर्चा प्रशनोत रखाल के दोरान विपक्षी सदस्योंने का हंगामा बजटार्च सभा के बारे विपक्ष का प्रधर्शन आरजटी कॉंग्रेस माले ने अलग-अलग मुद्दो को लेकर किया प्रधर्शन बजटामे प्रधर्शन कर रहे पंचा दवार्स चीब कार्मियों फर प्लिस ने किया लाभी चार्ज साहर चाहर समान बांदूर्ज की कर रहे है मालू तकनन माबले में इकारवाइज हारी प्लिस माने दिशों के दिश पर जिका नग-अलग-अलग नमस्कार आप देखर हैं हमार बिहार और मैं हूँ आपके साथ हमें सिंग तो सुर्कियों के बाद खबरों की शुरुआत करते हैं बिहार सुरकार के खणन भुतत्यों मंतरी जनक राम ने अवायत बालु खणनन मामले में हो रही कारावाई पर कहा कि राच में अवायत खणनन पर रोक लगा करहीं सरकार दम लेगी उन्हों ने क्या कहा बिहार में बालु खनन को लेकर जो कहा जा सकते हैं कि बड़ी करवाई है और खान भूतत्री हमारे साथ है सर उनसे जान लेते हैं सर एक बड़ी करवाई आप लोग ने किये बड़ी उपलब्दी है बिहार के लोगों को बालु सस्ता नहीं मिल पा रहा था खनन माफियाओं के साथ जो बहवार चल रहा था अधिकारी भी इसमें सामिल थे आप लोग ने उन पर करवाई कर दी। सरकार का एक मकसद है कि सरसमय आम लोगों को इस सरकारी प्रजेक्ट हो या प्राइवेट प्रजेक्ट हो वो आम लोगों को बालू महया कराना और जो सरकार निर्धारत बालू को रेट तै किया है उसे रेट पे बालू को लोगों के बीच में ले जाना चलिए आगे बढ़ते हैं खबरों में भाजपा की विदाक का और मंत्री नितिन डवी ने टीमसी सांसद के बयान को लेकर थे जस्वी आदो को निक्षाने पर लिया और हुने कहा कि अब तो महमता बैनरची के भती चेते जस्वी आदो का जवाब देना चाहिए बता दें कि टीमसी सांसद पर विहारियों को गुंडे काने का आरोप लगा है। प्त्नमे वामदल के विधाकार सतंदर पास्वान ने टीम से संसद महवा मौित्रा के बयान पर डापती जताइए तविहारियों के लिए गुंडे कहने पर विधाक ने कहा कि जिस भाषा का प्रियूग संसदमे किया है बिहार के लोग अपमान सहना नहीं जानते हैं बिहार के लोग स्वाविमानी होते हैं और देश की आजादी जब मिली मित्रा के सब्द का इस्तमाल करना बिहारी पर ये मांसिक दिवाली अपन का धोतक है और महुआ मित्रा क्या डांसर है उसकी इजद और उसके कर्तुत तो सब लोग जानते हैं इसलिए महुआ मित्रा जैसी डांसर का हम कोई नोटिस नहीं लेते हैं अपमानित मसुद कर रहे हैं आप बेलकुल वो दूसरे को अपमानित करेगी उसका क्या क्रिया करम रहा है पुरा हिंदुस्तान के लोग जानते हैं महुआ मित्रा को वो विस बेसुद डांसर है और उसकी पॉलिटिक्स के अंदर इंट्री जो है किन कारणों से हुई है ये बंगाल नहीं हिंदुस्तान जनता है तेमसी सांसर्थ के बयान पर आरजुरी निता भाई बिरेंदर ने मम्ता बरनर्ची से सांसर्थ पर कारवाई करने की मांगी है साथ ही उन्होंने बयान वापस लेने की भी मांगी बिहार के लोग अपमान सहना नहीं जानते हैं बिहार के लोग स्वाहिमानी होते हैं और देश की आजादी जब मिली थी तो बिहार से ही अंदोलन सुरू हुए थे तो देश हमारा आजाद हुआ था अगर बिहार को इस भारत से छांट दिया जाए तो भारत नाम का कोई चीज नहीं रहेगा इसलिए बिहारीों के साथ कोई भी दिरवहार करता है अगर बिहारी जिस दिन ये निश्य कर लेगा कि हम किसी राज पे नहीं जाएंगे तो वो सब राज मर जाएगा भुखमरी के कागार पर हो जाएगा बिना बिहारी का या देश भारत नहीं है निश्य दूर्प से बियान वापस लेना चाहिए और टीमसी के ममता बनर्जी से मैं कहूंगा कि वैसे एमपी पर करवाई करना चाहिए जो बिहारीों के आसमत पर आज पहुंचाने का काम किया टीमसी के सांसेद के द्वरा बिहारीों का अब शब्द कह जाने पर कांग्रेस ने बड़ी सधी पर दिक्रिया दिया है कांग्रेस वदायका शुकिल अहमद खान ने कहा है कि मुझे बिहारी होने पर घमंड है उनका पूरा विबाद भाजपा के सांसेद निश्यकान बहुत है ना तो कोई विवाद होगा कोई बाचित होगी आपसी विवाद होगा मतलब भारतीय जंता पार्टी के निश्यकान को बोला है मुझे से सवाल किया तो मैं तो सवाल का जवाब इसमें नहीं थे कि मैं विखारी होने पर घमंड करता हूं लेकिन निश्यकान ने विवाद विवाद किसे था भारती जंता पार्टी के निश्यकान से वाद विवाद था ना विवाद विवाद किसे हुआ है यह तो कंटेक्स्ट यह तो कंटेक्स्ट हमेशा कंटेक्स्ट देखना चाहिए किसके साथ वाद विवाद हो रहा है आप अब तक आपको जानकारी नहीं होगी तब तक आप उनके लिए बजट में एलोकेट नहीं कर सकते हैं आप योजना नहीं बना है तो जानकारी होगी तो उसके अथिक न conse सकेगा योजना बना करके उन गरीबों को उन व्यक्तियों को हम लोग जो है लाब पहुंचा सकते हैं इसमें आप लोगों ने भी कई बार प्रतिक्रिया देखी होगी मुख्यमंत्री जी की भी नितिश कुमार जी की मुख्यमंत्री जी तो पाठ है अन्डिय का मुख्यमंत्री जी तो हिस्सेदार है एंडिय का वह कहते हैं मुख्यमंत्री जी की भाई होना चाहिए लेकिन करेगा कौन यहां तो डबल इंजन की सरकार हैं बिहार में के अंदर सरकार में सपस्ट रूप से लिकर के मना कर दिया है कि नहीं गिंती कराई जाएगी हमारे यह मांग है हम चाहते थे कि सदन में प्रस्ताव लाएं लेकिन बार-बार बोलने के बाद भी हमको प्रस्ताव लाने से रोका जा रहा है इसलिए रोका जाना कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री के लिए दुविदा ना बन जा है और बीजेपी क्योंकि सदन से पास कर चुकी है समति और केंद्र सरकार में बीजेपी की सरकार है वो मना कर दे रही है तो हम लोग यह चाहते हैं अभी हमने सभी विपक्ष के निताओं से भी हमने बात की है हम यह प्रस्ताव देना चाहते हैं कि भाई विहार विधान सवाद दो बार जब पारित कर चुका है तो यह हमारा अंतिम मंजल तक हम लोग इस मुकाम को पहुंचा है और इसमें जिन कारण से नहीं हो रहा है कि इंद्र सरकार ने क्यों मना किया नहीं मना किया तो हमने यह प्रस्ताव दिया कि भाई एक विधान सभा की कमिटी बने भले ही मुक्य मंत्री उसका लेतित करें और प्रधान मंत्री से समय ले करके हम लोग मिलने वहां जाएं और यह हम लोग डिमांड जो है प्रधान मंत्री के सामने रखे अभी फिर से हम लोगों की बैठक होने वाली विपक्ष के लेताओं के साथ और हम लोग बैठक में यही फैसला हम लोग लेना चाहेंगे कि भाई मुख मंत्री से मिल करके क्योंकि सदन में हर एक प्लैक्फॉर्म में हम लोगोंने कोशिश कर लिया क्योंकि यह मुद्दा आप लोग जानते हैं लालू जी शुरू से उठाते रहे हैं हमारी पार्टी हमेशा से उठाती रही है और जब मुख्यमंत्री को एतराज नहीं है तो हम लोग कम सिके मुख्य मंत्री से मिलकर के यह बात कहें कि आप प्रधान मंत्री से मिलने का समय लीजिए एक डेलिगेशन विहार विधान सभा का हम भी उसमें शामिल होंगे सब दल के लोग शामिल होंगे क्योंकि समती से पास हुई प्रधान मंत्री से मिलकर के यह मांग करें कि जो बाकी के जो छ कि अगर आप नहीं डेलिगेशन बनाईएगा और नहीं जाईएगा तो आप पक्षिधर हैं जैसा कि आपके ब्यानों से हम लोगों ने देखा तो आप राज सरकार जैसे करनाटका सरकार ने अपड़े खर्चे पर गिंती कराई है तो आप भी राज सरकार रोशना कर दे कि बिहार सरकार जो है जाती जन्गन ना अपड़े खर्चे पर कराई तो इसको लेकर करके हमारी एहम बैटक अभी हमारे चेंबर में होने वाली है जिसमें की विपाक्ष के नेता हैं फिर हम आज देते हैं या कल देते हैं लेकिन यह दो महत्पून प्रस्ताव जो है विहार के हित में हैं इसलिए सर्वस्वमती से सभी दलों ने पास किया है जो गरीब हैं उनके हित में हैं इसलिए सर्वस्वमती से यह पास किया गया है उसलिए हम लोग चाहते हैं कि यह काम हो और इस पे हम लोग सब लोग बैठ करके भी चल्चा करें जो लोग भी अगर ऐसा ब्यान देते हैं तो ऐसा ब्यान नहीं देना चाहिए और कम सी कम ये दुखद है और इससे जादे तो हम कुछ कह नहीं सकते लेकिन बिहार जो है लोकतंतर की जनिनी है बिहार महापुर्शों का महापुर्शे यहां कर्म भूमी रही है गांधी जी की भी कर्म भूमी रही है गौतम बोद महावीर से लेकर के जैन से लेकर के सब लोगों ने यहां सब काम किया है इसलिए हम लोग सब लोग पहला है विहार ना को बहार है लोग महनती होते हैं अब बीहार के लोग सबसे ज्यादा अगर आई एस maximalist भी देखा जाए तो देश को बनाने कांड़े करते हैं और डेश को चलाने कांड़म्यारी तो अगर कोई ऐसा प्यान देता है उसनटार आम लोग है पांग है पंप पीएम से मिल कर जातिया जन्गरणा किराने भी मांग करेंगे तो तेजस्वी आदव का बड़ा बयान यहां पर जातिय जंगरना को लेकर साफ़तर पर उन्हें कहा कि सद्धर में प्रसाव रखने की कोशिश की गयी लेकिन इसे नहीं तो एकर किया जातिय जनगरना कराने की मांग पीम से मिलकर करेंगे और सीम से मिलकर इसकी अपील करेंगे तो तेजस्वी आदव का बड़ा बयान है कि सद्धर का बड़ा पर उन्हें हम खाबर में आगे बड़ते हो जोग मंतरी शानवाज हुसेन ने टीमसी साथ सत्मा हुआ मोहित्रा के बेहान पर कड़ा एतराज चताया उन्होंने कहा कि आरचेरी के लोगों ने चुनाव के समय में टीमसी के लिए परशार किया था लिए राजित के लोगी सभी के साथ मिलकर विधान मंडल से निंदा प्रस्ताव पारित कराएं जब सवाल बिहार का हो और बिहार के लोगों को गुंडा कहा जाए ये चोदा करोड बिहारीयों का अपमान है आज के बाद आरजेडी को जिनोंने परचार किया था टीमसी के लिए बिहार के लोगों से माफी मांगनी चाहिए कि ऐसे मान सकता बिहार विरोधी मान सकता रखने वाले पाटी के लिए परचार परसार किया और दूसरा आज के बाद टीमसी से सदा के लिए अपना रिष्टा आरजेडी को कांग्रेस को जो दल ममता दीदी की बड़ी पैरवी कर रहे थे आज उनके लिए सवाल है क्या आप बिहार की तरफ हैं या बिहारीयों को गुंडा कहने वाली टीमसी की तरफ हैं विएर विदार प्रश्च्ट में कौगरेस सदस्त प्रेमचंद मिश्रा ने सवाल उठाया कौगरेस सदस्त तो रान नर्हाजी जिए की बियार की सदस्त प्रश्च्ट से पिर चोलें पदार्थ से वैट कम करने की मांग की वापस लो वापस लेने बढ़ रही मागाई खासकर खाथ तेल और खाथ पदार्थू साग सब्सक्राइब करने को लेकर मैंने एक कार अस्थगन प्रस्ताव दिया है कॉंग्रिस पार्टी का मानना है कि पूरे देश और पड़े बिहार महगाई से लोगों की हालत खराब हो रही है और पिट्रॉल डिजल की बड़ी भी कीमत मैं इसी कीमत पहली बार बिहार के लोगों को देना पड़ रहा है स्वास्त मंत्री मंगल पानने की स्थीफ़े की मांगी इस दोरान विदायकों ने सकार का खलाफ को जम कर नारे माज़ी प्यार्चिरी विदायकों ने भी कुरोना को लेकर जम कर हंगामा किया वाजनी ने कुरोना काल भी पेड़त परिवारों को मापजादी ने समित कई मांगों को लेकर हंगामा किया और स्वास्त मंत्री के स्थीफ़े की मांगी बन करो बन भकात लोगों ने कोवीड पर काजा स्थन दिया है हम मानते हैं कि बिहार सरकार कोवीड के मामले में आक्रे को छुपा रही है और स्वास्त मंत्री लगातार जूट बोल रहे हैं पिछली बार भी और इस बार भी स्वास्त मंद्री की नाकामी पर नितिश कुमार चुप हैं हम मांगरते ही कि स्वास्त मंद्री को बर्खास करें और दो लाग से ज्यादा हुई कोवीड के दोर में मौतों के पहियनों को पिछली बार भी और भी और दोर में पर दोर में लगतार सरकार कारवाई की है और इसी कड़ी में करफिर से यह कारवाई देखने को मिल रही है जहां चार इस्पेक्चर सहित तेरा अधिकारियों पर कारवाई हुई है डीजीपी के दिरदेश पर यह कारवाई की गई है अवैद वालू खरन मामले में यह कारवाई हुई है तो डीजीपी के दिरदेश पर यह कारवाई की गई है जिसमें तेरा पुलिस आफिसर पर गाच किरी है वियार में पॉर्डो शराब बंदी के बाद भी शराब की बिक्री हो रही है लिहाज साब पहले भी पॉलिस की कारशली पर सवाल उठ रहा था अब चुरा चुरा के बेची रहा है लेकिन इतना बात जरूर कहूंगा यह दरोगा अगर सुधर जाये तो किसी थाने में दारू नहीं बीख सकता पॉलिस ने पहले उन्हें गांदी मेदान के अंदर ही रूख लिया अलागि वहाज से वो ताला तोड़ कर बाहर निकल गए और वैदान सवा की तुरफ है बढ़ने लगे लेकिन पॉलिस ने जेपी गलंबर के पास रोक दिया जिसके बाद वहीं पर हंगामा करने लगे और पॉलिस बैरिकेडिंग को तोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश करने लगे जिसके बाद पॉलिस को लाठी चार्ज करना पढ़ा सब्सक्राइब करने के लिए उन्हें इस लाख रोजगार दिया जाएगा लेकिन एक लाख 14000 को बेरोजगार किया गया है लोगों को पहले वार्निंग दी गई थी कि आप लोग अब दितर वितर जाए लोग फोर्स का इस्तमाल कर रहे थे तो हमारे मजिस्ट्रिट साब के द पाए और फोर्स का इस्तमाल करते रहे तो हमारे द्वारा भी वाटर कैनल अल डैट सब को चलाया गया चोटे भी आई है आए हलका पुल नहीं ऐसा कुछ बात नहीं हम लोगों ने पूरा सोच समझ कर और जो भी रूल डेगुलेशन है उसके हिसाफ से लाटी चार्ज किया एक दम हलका लाटी चार्ज किया। आज के बाद सस्बी ने बरामच चानीज रून की सूचना वरी अधिकारी को दी जब सुजुकी कार सहीत ग्रफतार विने को हरलाखी थाना के हवाले किया गया है। प्रति बंदित वस्तु के साथ जो है अपना हरलाखी होते हुए यह साहरगाट होते हुए जो है। बोटर पिलर संचा कितना खाए जी। गौपाल गिन स्वेकारे जोहां बेखाफ पापराथी उने अतियार के बल पर पैट्रल पंपर कार में तील भरवाने के बाद काश्टर से 57 रुपए की लूट कर ली। लूट की वरदात को अज्याम देने के बाद अपराधी आराम से फरार हो गए सुसी टीवी फोटेज में अपराधियों के ये करतूत गायद हो गए वीडियों में साब देखा जा सकता है कि अपराधी चार की संक्या में थे जिसमें दो अपराधी ने पेस्टॉल के बल पर पहले फंकर्वी को बंदग बनाए फिर उसे धक्का देते हुए कैश काउंटर के पास ले गए जिसके बाद अपराधियों ने नोजल में से पेट्रोल कम के मैनेज़र को कैश काउंटर का दर्वाज़ा खोलने के लिए बोला उसके बाद 57,000 रुपे लूट लिए अब नोजल निकाल रहे हैं तब तब हमारे पास आगया दोगों पिश्कल लेकर और हम पर भीरा दिया बोला कि कितना पैसा है हम बोले कि पैसा अभी नहीं है तो बोला कि अथी और पैसा कहां रखा है हम बोले कि पैसा नहीं है अभी तो हमको वहाँ से दोनों पांजा में धर के एक काउंटर के पास लिया आया दरवाजा पर तिन चार पैर से मारा तब तक हम बोले कि मनेजर सहीब देखिये क्या हो रहा है तो मनेज़ा सहब देखे तो उन पर मनेज़ा सहब पर भी तांदिया गया तो पानी गाव में भी पहुंचाएगा इसके आशंका को देखती हुए कई लोग अब उचे इस्थानों की और पलायन कर रहे हैं हमनों ने कहना है कि पिछले दू ढाय वहीनों से लगता जुला पदादिकारी से लेकर अंचल पदादिकारी तक इसकी लिके तो शिकायत की गई लेकिन बांध की मरमती नहीं कराई गई गया प्रसामी क्या है यूपी के बारा बंकी में बसाज से मदुबनी के दू लोग अखायल है जिनका इलाज लखनों के ट्रामा सेंटर में चल रहा है गालों के परिजन जल्द स्वास्ति सुधार की प्राफना कर रहे हैं जानकारी के मताबिक गाल दूनों फल परास्थाना इलाके की रहने बाले हैं सीता मड़ी में पुपरी धाना की सिंग्याही गाउं में पुराना मकान की गिरने से आट लोग दब गया इस वहास्थे में सी वह शेगरी स्वामी मौमद उस्मान की माख़े पर ही मौत हो गई वही साथ लोग हाल हैं जिनका इलाज चल रहा हास्थे में खाल सेमरन खातून ने बता कि घर काफी जर जर हालात में था और पैसे की कमी के करण घर कूर नहीं बन वहाँ चासों का लेकिन आज सुवे अचानक घर गिर गया इस है कि करण दो है रहा है जो कि आज सुवेद्ध दो बनाते हैं सब इसात हो नहीं सब एकी साथ थे पुरा आदर गीरा हुआ था था थो थोरा सब को सर्या रहते ते आभी पारी सुझ गिया और गिर जाए गवर रहने के लिये नहीं आए कितने लोगा इंजोड हुए और में तो कितने लोग की हुए आरा में आखिरकार रन देवी मंदर को खोल दिया किया अच्छा भक्त मा के दरश्वन कर सकेंगे कितने लोगों के बता देए कि मंदर को खोल दिया गया केमर पुलिस ने भेड़ चोड़ी के मामले का उद्वेदन करते वे नौल लोगों को गिरफतार किया है जिसमें तीन लोगा हत्या कि आरोप में पहले ही जेल जा चुके हैं फ़लाल गरफतार अपरादियों के पास से तीन राइफल एक देसी कटा दस जिन्दा गोली पांच कोखा तीन भाईक एक पिकप एक टीवी बारब मॉबाइल दो बक्री साइट चान्दी और सोने के दर जनुआ भूशन और खरी 25,000 रुपे नकद बरामत किये गए हैं स्पी राकेश कुमार ने बताया कि चनपूर थानक चेतर की जिगनी बधार में 30 से अपरेल के राद 10 से 15 के संख्या में अपराधियों ने एक नब्बे भेड की चूरी कर ली थी रात्री में इसमें टीम को टेक्निकल सवलांस के आदार पे इन्पूट राप्ट हुआ था उस इन्पूट के बेस पे कैमूर जिलांतर का थी दुमरेट एक गाउं हैं जहां पर रेट की गई जहां पर सबस्पहले वजीर नामा के एक अपरात करमी है जो पूर मेवी हत्या के केस में जेल जा चुके हैं उनकी गिरिफतारी की गए इसके साथ में उनके डो आन्यसाचियों की भी गिरिफतारी की गई जिसमें इस एक वजीर हैं और सुरे से इन तीनों के पास से हम की गरिफतारी की गई है तो हमारे हमारे बियार केस बुलिट्सिंट में फलाल इतना ही पूरी टीम के साथ मुझे दीचे है इचासे नमस्कार